retina का LASER एक बहुत ही कॉमन प्रोसीजर है जो कोई भी retina सेटअप में बहुत कॉमनली करा जाता है। बहुत सारे कारणों से इसे करा जाता है। उसमें से एक LASER होता है barrage laser. Barrage laser usually हम करते हैं retina में अगर कोई कमज़ोरी है, कोई वीक एरिया है, सो उसको स्ट्रेंथन करने के लिए। Barrage laser के बाद कुछ स्पेशल प्रिकॉशंस हैं जो हमें रखने होते हैं या नहीं रखने होते हैं, आज हम उसी के बारे में बात करेंगे। नमस्ते, मैं हूं Dr Sumeet Agrawal और आप देख रहे हैं EyeHealthForYou, जहां आपको मिलती है एकदम सिंपल लैंग्वेज में आंखों से जुड़ी सारी जानकारी। retina में वीकनेस आना एक बहुत ही कॉमन चीज़ रहती है। retina में वीकनेस का मतलब जो retina का पेरिफेरल हिस्सा है, बाहरी हिस्सा है, उसमें या तो कोई होल बन सकता है या कोई टेयर बन सकता है, या वहाँ पतला हो सकता है retina, या वहाँ पे लैटिस डीजनरेशन हो सकता है जिसमें कि retina बहुत ही पतला हो जाता है और उसमें छेद बन सकते हैं। इस तरह की कमज़ोरी जब भी होती है सो इसमें खतरा होता है कि आगे जाके ये कमज़ोरी बढ़ जाए और आँख के बीच में जो पानी है वो उस छेद के थ्रू, उस वीकनेस के थ्रू पर्दे के पीछे जा सकता है, पर्दे को अपनी जगह से हटा सकता है। सो, ऐसी कंडीशन में प्रिवेंशन इसमें बहुत इंपॉर्टेंट होता है और उसका बेस्ट तरीका है barrage laser. Barrage laser क्या होता है? ये एक स्पेशल तरह का green laser होता है, या इसे हम डबल फ्रीक्वेंसी एनडी याग LASER कहते हैं। इस LASER से बेसिकली retina और उसके पीछे वाली जो लेयर है आरपीई और retina, इसके बीच में एक फर्म एडेशन बन जाता है, वो चिपक जाते हैं आपस में LASER करने के बाद। आ, जैसे कि आप मान के चलिए वेल्डिंग जैसा है, जिससे कि वो एरिया सेफ हो जाता है। वहाँ पे आगे जाके अगर वहाँ पे पर्दा फटता भी है तो बस उसी हिस्से में वो लिमिट होता है, पूरे पर्दे पे उसका इफेक्ट नहीं आता है। एक बार जहाँ पे हम barrage laser कर देते हैं वो हिस्सा retina का परमानेंट फॉर लाइफ सेफ हो जाता है। आगे जाके वहाँ पे प्रॉब्लम आने का चांस बहुत कम रहता है। अगर प्रॉब्लम आती है तो पर्दे के दूसरे हिस्से में आ सकती है, बट वो एरिया फॉर लाइफ सेफ हो जाता है। Barrage laser का प्रोसीजर बहुत ही सिंपल होता है। इसमें कोई भर्ती नहीं करते हैं, कोई ऑपरेशन नहीं होता है, कोई इंजेक्शन नहीं लगता है। सिंपल एक मशीन होती है, जैसे हमारा स्लिट लैम्प होता है, इसी तरह की मशीन होती है, उस पर हम बिठाते हैं पेशेंट को। एक स्पेशल लेंस आँख के ऊपर हम प्लेस करते हैं, आँख को ऑब्वियसली हम सुन करते हैं ड्रॉप से, और उस लेंस के थ्रू हम LASER डिलीवर करते हैं आँख के अंदर, जिससे कि जो एरिया है वहाँ तक वो एक्यूरेटली पहुँचती है और उसको सेफ कर देती है। LASER में अप्रॉक्सीमेटली 10 टू 15 मिनट्स का टाइम लग सकता है एक आँख में, और इसके बाद बहुत से पेशेंट्स हमसे पूछते हैं कि हम प्रिकॉशंस क्या रखें। सो, इसमें एक जनरल रूल है कि आ, कभी भी आँख में अगर कमज़ोरी आई है और इन जनरल भी हम आँख को मसले नहीं कभी। आँख को मसलना या आई रबिंग आँख के लिए बहुत हार्मफुल चीज़ हो सकती है और ऐसा स्टडीज़ भी करी गई हैं, एम आर आईज करे गए हैं आँख को रब करते हुए लोगों के, तो उसमें देखा है कि अंदर का जो जेल है उसका बहुत ज़्यादा मूवमेंट होता है, बहुत ज़्यादा वो जेल हिलता है आँख को मसलने से, और ये जेल पर्दे के ऊपर खिंचाव दे सकता है, ट्रैक्शन दे सकता है, और ये ट्रैक्शन की वजह से retina फट सकता है और नए ब्रेक्स बन सकते हैं और नई प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो आई रबिंग हमें फ्यूचर के लिए भी और डेफिनेटली सर्जरी के विद इन फर्स्ट थ्री वीक्स तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। थ्री वीक्स लगते हैं retina पे जो हम LASER करते हैं उसका इफ़ेक्ट परमानेंट होने में। थ्री वीक्स के बाद वो बहुत अच्छा वहाँ पे स्कारिंग हो जाती है और वो एक तरह से परमानेंट वहाँ पे हील हो जाता है। थ्री वीक्स के अंदर अंदर अगर वहाँ पे कोई खिंचाव पड़ता है या कोई चोट लगती है तो वो हिस्सा फट सकता है, वहाँ पे retina डिटैचमेंट शुरू हो सकता है। तो आई रबिंग हमें डेफिनेटली फर्स्ट थ्री वीक्स में तो अवॉइड करनी ही चाहिए और इन जनरल भी हमें आंखों को नहीं रब करना चाहिए। दूसरा प्रिकॉशन जो हम बताते हैं पेशेंट्स को हमारे, वो होता है कि सडनली नीचे झुक के कोई चीज़ एकदम से नहीं उठानी है। सडन बेंडिंग, फोर्सफुल बेंडिंग हमें अवॉइड करनी चाहिए। फोर्सफुल बेंडिंग से भी ऐसा देखा गया है कि आँख के ऊपर काफ़ी प्रेशर आता है, अंदर का जेल काफ़ी मूव करता है और पर्दे के ऊपर वो खिंचाव दे सकता है, जिससे कि पर्दा फट सकता है। अगर बेंड हमें करना ही पड़ रहा है सो इट्स बेटर कि हम अपने नीज से बेंड करें, घुटनों से बेंड करें, ना कि अपनी कमर को झुकाएं ज़ोर से। तीसरा, इसमें बहुत से पेशेंट्स पूछते हैं कि हम अपना वर्क कब रिज्यूम कर सकते हैं। सो नॉर्मल आपका वर्क तो आप नेक्स्ट डे से पूरा रिज्यूम कर सकते हैं। आपका नॉर्मल घर के काम, ऑफिस के काम, रूटीन वर्क जो है वो आप कर सकते हैं। हैवी एक्सरसाइजेस जैसे कि जिम करना या फिर हाई इंटेंसिटी वर्कआउट्स या रनिंग, इस तरह की जो एक्सरसाइजेज है वो हम थ्री वीक्स के लिए अवॉइड करने को कहते हैं, क्योंकि LASER का इफ़ेक्ट आने में इतना टाइम लगता है। एक बार वो एरिया सील हो जाता है फिर आप जितना चाहे अपना एक्सरसाइज रिज्यूम कर सकते हैं। आँख को वॉश करना, आँख में आँख का हाइजीन रखना, ये ऑपरेशन वाले प्रिकॉशन इसमें नहीं होते हैं, क्योंकि इसमें हम आँख के अंदर कुछ भी नहीं जाते हैं, बाहर से ही सारा LASER होता है। सो आप आँख को वॉश कर सकते हैं, फेस वॉश कर सकते हैं, स्विमिंग कर सकते हैं, आप मेकअप कर सकते हैं, हेड वॉश कर सकते हैं। सो इसके कोई भी प्रिकॉशंस अलग से नहीं रहते हैं। मेनली आपका आँख को रब करना, नीचे झुक के हैवी चीज़ उठाना या हैवी एक्सरसाइजेस करना, ये तीन चीज़ हैं जो हमको स्पेशली ध्यान रखना पड़ता है, वो भी फर्स्ट थ्री वीक्स में। सो uh, ये थे मेन मेन प्रिकॉशंस जो barrage laser के बाद हमें लेने होते हैं। उम्मीद करता हूँ इससे आपको फ़ायदा हुआ होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें अपने आंखों से रिलेटेड सारे सवाल, ताकि मैं दे सकूँ उनके जवाब। अच्छा देखिए, अच्छे से देखिए। धन्यवाद और नमस्ते।